Hello Friends, Java Language सीखने की सीरीज में मैं हूँ फाजा जबहर और आज हमारा फिर्ट नेक्चर है जिसमें मैं आपको सिखाऊंगी कि हम कमांड लाइन और्गुमेंट्स के थूँ जावा में इंपुट कैसे लेते हैं जावा में इंपुट लेने के तीन मेथिट्स होते हैं Take Input as Command Line Arguments मतनब Command Line Arguments के थूँ लेना, Scanner classes के थूँ लेना, और जी Option Pan के थूँ Scanner Classes और जी Option Pack हम अपने हम अपने released the lectures में करेंगे बथ आज की lecture में हम Taking Input as Command Line Arguments मतलब Command Line Arguments के थूँ Input लेनगे Java में command line argument वो arguments होते हैं जो पपास किये जाते हैं ज़र Java के program को आप run कर रही है यह arguments console से पास किये जाते हैं Java के program में receive किये जाते हैं और input के तोर पर use किये जाते हैं यह बहुत ही convenient रहे program के behavior को check करने का different values के थूँ अब मैं एक simple सा program बनाते हैं command line arguments के तो सबसे पहले मैंने class बनाई CLA name से पिर मैं अंगलिक पब्लिक static word मैं कैसा program बनाना जाते हैं जिसमें मैं सिर्फ एक argument पास कर सकूँ जाहे argument के तोर पर मैं पना name पास करूँ जाहे integer value पास करूँ अब कुछ भी कर सकते हैं तो मैं argument के तोर पर अपना name पास कर रही हो सिस्टम गोट आप दोर प्रिंटलिंग मैं इस प्लस अर्गुमेंट सीरो मैं यह जस्ट एक argument पास कर रही हो मैं फाइल सेवर्स अब मैंने इसको सेफ करना है दोर जावा के नेम से और फाइल्स मैंने इसको डेक्स्टॉप पे सेफ किया है सेफ तो मेरे पास दोर जावा नेम से एक फाइल आ गई है अब मैं आपको इसको कंपाईल और रन करके दिखाती हूं सबसे पहले मैंने बिन का पाथ इसमें सेट करना है तो मैं अगें जाओं यह पनी सी फाइल्डर के अंदर वहां प्रोग्राम फाइल्स में प्रोग्राम फाइल्स में जाओं के फूल्डर में जेटी के 1.7 और फिर बिन के फूल्डर में और बिन के पाथ को कौपी करने के बाद में उसको यहां पे प्रोग्राम के अंदर पेस्ट कर दूगी में पेस्ट किया इसको में समी कॉल्म फिर एंटर अब लिखा जागा C अब मेरा यह प्रोग्रम करप्रा consistency पर पढ़ा है तो है करन्ध ट्रेक्टरी ट्रेक्स्टरी के मेरे पास करन्ध ये सट हो चुकी है अब में पर रोग्राम को कमपड़ करूंगी में लिख हुली刃 CAWC और मेरे प्रोग्राम को नहीं था cla.java अब मेरे पास .class name से एक फाल बंग चुकी है अब मैं argument के तोड़ पर अपना name पास करूंगी और में लिखुँगी जावा और मैं लिखुँगी स्पेस दे के फ्रोग्राम करना जो कि है cla और मैं अब मैं अपना name पास करींगी इसको अब देख सकते हैं और में यहाँ पर प्रोग्राम करना है अब अगर मैं चाहती है कि एक चितनी भी argument पे चितनी भी argument पे चितनी बी पे चितनी बी पे चितनी बी बेच रहे हैं तो हम फ़ई सी changing करेंगी इस पर हम एक फ़र का लेप लगाएंगे इसमें h i equal to zero i less than x dot length मतलब हम इसकी length जितनी ली कहना चाहूं कर सकते हैं rx dot length और i plus plus मतलब इसमें increment हो पारे और प्रेमें इसको हो पाके लिए 0 कंडर argument आई अब मैं इसको सेफ करते हूं clo dot java करेंगें लुक्त सब्सक्राइब अब मैं अगें command prompt के इंदल की CLS, clear screen और party आने पार सेट हुआ गा और current directory भी सेट हुए तो हम direct अपनी program को compile और फिर रन करते हूँ मैंने लिखा java c, capital में cla.java अब मैं अब इस को run करेंगी java और फिर मैंने लिखा class name और फिर हम इसके argument में कुछ भी पास कर सकते हैं 123456 आप देख सकते हैं कि इसने screen पर सब की सब values प्रिंट आउट कर दी हैं हमार पास जितनी value save हो रही है वह as a string save हो रही है क्योंकि हम arguments के तो पर string को पास कर रही है जैसे अब को भी number 34 है तो वह है तो integer number लेकिन as a string वह save हो अगर हम चाते हैं कि हमार पास integer value as an integer ही save हो और हम जितनी values pass करें उसको as an integer वह उसका sum return कर दे तो हम करेंगे int sum equal to 0 sum कर रही है पर हम उने 0 store कर रहा दिया और फिर sum equal to sum plus integer दो पार सेंट मतलब जो भी सामें है सेंटेक्स है जो हम C++ में लिखते हैं पर system.out.println इसमें हमें लिकर total sum is total sum is total sum is plus sum sum अब हम इसको save कर दिया अब हम इसको compile और run कर दिया CLS हमें clear screen किया और फिर लिखने compile करने कि लिए cla.java अब compile हो चुके भी हम इसको run करेंगे java space में इसमें कर दिया अब हम इसको इसमें पास करेंगे 1,2,3,4,5,6 अब देखेंगे लिए इसका sum return करेंगा इंका sum 30 है और इसने हम इसका sum देगी अब सेम इसी तरह अगर हम चाहते हम कुछ और values को अब करेंगे 5,6,7,8 अब देख सकते हैं इसने पास का sum return कर दिया है I hope आपको इस वीडियो की समझ आईगी होगी और आपको बहुत अच्छे से समझ आईगी होगी command line arguments के तरह हम input कैसे लेती है अगर आपको इस वीडियो की समझ नहीं आई या आप कुछ और डिटेल में बात करना चाहते हैं तो comment के जरी अपने बात कर सकते हैं आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगा क्योंकि इस सवागी और भी बहुत से वीडियो में अपलेट करोईगी सीरीज की सुरत में आप इसको जरूर सब्सक्राइब करिए विडियो की जन गारी में नहीं नहीं